इस वीडियो में मैं, मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि अगर आपको अपने दोस्तों micromax के मोबाइल फ़ोन में एक एक दोस्तों सेटिंग देखने को मिल रहा है Background process limit का, और यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से ये सेटिंग ओपन हो जाता है। तो आप जो है इस सेटिंग को कैसे सेट करके यूज़ करेंगे, इससे क्या होता है ये इससे क्या होता है ये चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, बट उससे पहले चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए ये सेटिंग आपको मिलता है कैसे और कहाँ पर। जब आप अपने micromax mobile फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाकर नीचे आएंगे, सिस्टम पर क्लिक करेंगे तो इसमें एडवांस्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। लेकिन दोस्तों अगर आपको डेवलपर ऑप्शन का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आपको सिस्टम से बैक आना है और नीचे आकर आपको यहाँ अबाउट फोन पर क्लिक करना है, और अबाउट फोन में सबसे नीचे आएंगे तो, तो बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिलेगा आपको। यहाँ बिल्ड नंबर पर लगातार सात बार क्लिक कर देना होगा तो फिर डेवलपर ऑप्शन आपके फ़ोन में ऑन हो जाएगा। और फिर जब आप अबाउट फोन से बाहर आएंगे और सिस्टम पर क्लिक करेंगे, एडवांस्ड पर क्लिक करेंगे तो इस बार डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अब आप इस पर क्लिक करेंगे, फिर आप इसमें दोस्तों चार पांच बार नीचे आते जाएंगे। तो जब आप यहाँ पर चार पांच बार नीचे आते जाएंगे तो आपको दोस्तों वो वाला जो है सेटिंग देखने को मिल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ Background process limit का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिल गया। अभी आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों देखिए आप यहाँ से ये सेट कर सकते हैं कि आपके दोस्तों बैकग्राउंड में, मतलब यहाँ पर आपके बैकग्राउंड में कितना ऐप दोस्तों वर्क करना चाहिए, कितना ऐप आपके डेटा या फिर आपके कोई भी काम को कर सकता है। तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपके फोन में स्टैंडर्ड लिमिट सेलेक्ट होगा। अगर आप नो बैकग्राउंड प्रोसेस को सिलेक्ट कर देंगे तो इससे क्या होगा कि दोस्तों कि, कि दोस्तों बैकग्राउंड में आपका कोई भी ऐप काम दोस्तों नहीं करेगा, बंद हो जाएगा। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है एटमोस्ट वन प्रोसेस का, इस पर क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा दोस्तों कि सिर्फ आपका एक एक ऐप जो है बैकग्राउंड में दोस्तों रन करेगा, एक ऐप से ज़्यादा रन नहीं करेगा। तो दोस्तों तो दोस्तों वन को सिलेक्ट तब किया जाता है जब आप अपने फ़ोन में गेम खेल गेम खेल रहे हो, क्योंकि दोस्तों उसमें जो है पूरा मोबाइल का लोड आपके दोस्तों उसी ऐप पर होता है, तो आपका मोबाइल जो है आपके गेम को सही से रन दोस्तों कर सकेगा जब आप वन को सिलेक्ट रखेंगे तो, क्योंकि दोस्तों सिर्फ आपका गेम ही बैकग्राउंड में रन करेगा। एटमोस्ट टू को सिलेक्ट कर देंगे तो आपका दो ऐप दोस्तों बैकग्राउंड में दोस्तों रन कर सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। और एटमोस्ट थ्री को सिलेक्ट कर देंगे तो आपका थ्री ऐप रन कर सकता है, एटमोस्ट फोर को कर देंगे तो फोर ऐप। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सभी ऐप रन करें तो आप तो आप स्टैंडर्ड लिमिट को ही सिलेक्ट रखेंगे। सो इस तरीके से आप जो है Background process limit setting को आप सेट करके यूज कर सकते हैं आप अपने micromax के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया है लाइक करिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।